हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। आज की क्लास में हम देखेंगे फोक डांस, लेकिन उससे पहले देखेंगे जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा था क्लासिकल डांस के बारे में, उसको हम रिवीजन करेंगे एक बार। तो टोटल क्लासिकल डांस कितने थे आपके? आठ टोटल क्लासिकल डांस थे। कितने क्लासिकल डांस थे आपके? आठ क्लासिकल डांस थे। कौन कौन से? तो भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, ओडिसी, मणिपुरी, सतरिया, कथक, मोहिनीअट्टम और कथकली। ये आपके आठ क्या थे? क्लासिकल डांस थे। अब हम इसमें देखेंगे कि ये जो आपका, मैं उस दिन भी बताई थी, जो अगर देखा जाए ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, तो ये सारे राज्य जो हैं आपके, वह भारत में कहाँ पे पड़ते हैं? साउथ में पड़ते हैं, ईस्ट में पड़ते हैं, नॉर्थ में पड़ते हैं, साउथ ईस्ट में पड़ते हैं, या फिर वेस्ट ईस्ट में, वेस्ट में पड़ते हैं, ऐसा जो है। तो हम पहले देखेंगे आपका क्या, तमिलनाडु। तो तमिलनाडु जो है आपका, वह कहाँ पड़ता है आपका? तो तमिलनाडु आपका है जो, वह आपका साउथ ईस्ट में है। कहाँ है? तमिलनाडु की बात करें हम तो साउथ ईस्ट में है। और तमिलनाडु का जो क्लासिकल डांस है वह कौन सा है? तो वह आपका है भरतनाट्यम। कौन सा है? भरतनाट्यम। अब अगर हम बात करें ओडिशी की, तो ओडिशा में जो है यह आपका ओडिशा का क्लासिकल नृत्य है और यह भी आपका साउथ ईस्ट में है। कहाँ है? साउथ ईस्ट में है। अब अगर हम बात करें किसकी, अगर अब हम बात करते हैं मनी की, मणिपुरी, तो आप देख सकते हैं आपका कहाँ है मणिपुरी, आपका मणिपुरी है यहाँ। अगर हम इस मैप को डिवाइड कर दें तो ये आपका क्या हो गया, मतलब इसका जो इक्वेटर है अगर देखें तो ये जो इक्वेटर हुआ आपका, यहाँ पे आपका क्या हो गया, मणिपुरी। तो मणिपुरी आपका कहाँ हो गया, नॉर्थ ईस्ट में हो गया। कहाँ हो गया? नॉर्थ ईस्ट में। मणिपुरी जो है आपका नॉर्थ ईस्ट में हो गया। और मणिपुरी का जो क्लासिकल डांस है मणिपुर का, वह कौन है? तो मणिपुरी। अब हम देखेंगे कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी जो है आपका वह कहाँ है? तो वह, वह क्लासिकल डांस है आपका कहाँ? आंध्र प्रदेश का, जिसमें हम लोगों ने ये भी देखा था कि इसे याद कैसे करेंगे, तो इसे याद करेंगे कोई अंधा इंसान जो आंध्र प्रदेश, जिसके पास आंख नहीं है, वो क्या कर सकता है? आप उसके सामने कुछ भी रख दीजिए, कच्चा पक्का कुछ भी वो खा लेगा, या फिर जिसको कम दिखता है आप उसको कुछ बनाने ही दे दीजिए तो वो क्या करेगा, उन उसको थोड़ी पता है ये अच्छे से पका है नहीं पका है, कोई भी काम दे दीजिए तो वो जो है परफेक्ट काम नहीं करेगा। तो कुचिपुड़ी आपका क्या हो गया था, आपका आंध्र प्रदेश। तो अब हम देखेंगे ये कहाँ है, आंध्र प्रदेश जो है आपका वह साउथ में है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश आपका साउथ में है। अगर हम आंध्र प्रदेश के बाद की बात करें तो आपका कौन सा बच गया? तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया, मणिपुरी हो गया। अब हम बात करते हैं किसकी, तो यूपी की। तो यूपी जो है आपका वह कहाँ है? तो यूपी आपका कहाँ है? इधर है। तो यूपी आपका इधर हो गया तो मतलब नॉर्थ में हो गया। और अगर अब हम बात करें किसकी, तो मोहिनी अट्टम और कथकली। तो मोहिनी अट्टम और कथकली जो है वह क्या है? तो वह एक ही राज्य के दो क्लासिकल डांस है। कहाँ के? तो केरल के। तो केरल जो है आपका वह कहाँ है? वह भी आपका साउथ में है। कहाँ है? साउथ में है। अब आपका एक बच गया क्या? असम, जो कि कहाँ है आपका, जहाँ का क्लासिकल डांस है सतेरिया। तो असम का जो क्लासिकल डांस है सतेरिया, तो असम पड़ता है आपका कौन से दिशा में? तो नॉर्थ ईस्ट में। कहाँ पे पड़ता है? नॉर्थ ईस्ट में जो है आपका यह असम पड़ता है। अब हम देखेंगे कि ये जो आपका क्लासिकल डांस है, इसमें जो आपका एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है वह थ्री टाइप्स आता है, ठीक है। कौन कौन सा? एक तो आपका क्या रहेगा, डायरेक्ट क्वेश्चन रहेगा। डायरेक्ट जो क्वेश्चन रहेगा रिलेट करेगा किससे? स्टेट से, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपका जो इसमें आएगा वह आपका आ जाएगा जो यहाँ के जो पर्सनालिटी होंगे, जैसे कि हम देख सकते हैं एसोसिएट, एसोसिएट जो होंगे किसके, क्लासिकल डांस के एक वो हो जाएंगे। दूसरा आपका क्या होगा, टेक्निकल। तो ये तीनों क्वेश्चन आपके जो हैं, तीन टाइप के क्वेश्चन आपके क्लासिकल डांस से बन सकते हैं। और अगर हम फोक डांस की बात करें तो फोक डांस में क्या होता है, 28 राज हो गया आपका। तो ये अट्ठाईसों राज में जो है आपका क्या है, लोक नृत्य है। तो मैं आपको अट्ठाईसों राज के लोक नृत्य का डेफिनेशन अलग से बताऊंगी इसी वीडियो में या फिर कल के वीडियो में। लेकिन अभी हम देखेंगे कि ये जो 28 राज्य में ये जो फोक डांस है, तो फोक डांस से जो है किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो अब हम देखेंगे कि फोक डांस से जो क्वेश्चन आते हैं वह आपके आते हैं किससे, डांस और स्टेट। मतलब कि आपका ये जो डांस होता है वह स्टेट से रिलेटेड होता है, और कौन सा डांस जो है आपका कौन पुरुष करता है या फिर कौन सा डांस महिला करती है। आपके इस टाइप के क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, तो फोक डांस से आते हैं। आगे हम देखेंगे नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन आपका होता है कि इंफॉर्मेशन जो होता है आपका वह क्या होता है, इंफॉर्मेशन कि स्टेट, ठीक है। आपसे क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि एक ऐसा डांस बताओ जो आंध्र प्रदेश में, कहाँ पे, एक ऐसा डांस बताओ जो आपके कहाँ पे, आंध्र प्रदेश का है, जिसमें क्या, जिसमें आपके देवताओं का को पूजा जाता है, ठीक है। आपसे क्या आ गया क्वेश्चन, एक ऐसा डांस बताओ जो आंध्र प्रदेश में क्या चीज, तो कहाँ का जो लोक नृत्य है उसमें किसे देवताओं को पूजा जाता है। अब आपके पास चार ऑप्शन दे दिया, उस ऑप्शन में से आपको क्या करना है, तो एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। ये हो गया आपका फोक डांस का जो थ्री टाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं वो। अब हम देखेंगे क्लासिकल डांस के कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। पहला आपका कि भरतनाट्यम नृत्य किस राज्य में प्रचलित है? तो भरतनाट्यम जो है आपका कहाँ प्रचलित है आपका, तो यह आपका तमिलनाडु में प्रचलित है। कहाँ पे प्रचलित है? तमिलनाडु में। दूसरा है कि <coughs> सॉरी, अलारिपु किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित नृत्य कृति है? तो अलारिपु जो है आपका किस शास्त्रीय नृत्य से, तो यह जो है आपका भरतनाट्यम से जो है क्या है, तो भरतनाट्यम शास्त्रीय नृत्य से संबंधित नृत्य कृति है। तो आपका क्या हो गया इसका, भरतनाट्यम, भरतनाट्यम। भरतनाट्यम में सात फॉर्म होते हैं, सात तरीके के तरीके से डांस को परफॉर्म किया जाता है, जिसमें आपका ये जो अलारिपु है वह सेकंड आता है। क्या आता है? अलारिपु आपका सेकंड आता है। नेक्स्ट देखेंगे जुगलबंदी किस शास्त्रीय नृत्य का मुख्य आकर्षण है? जुगलबंदी जो है वह भी एक क्या है आपका शास्त्रीय नृत्य है। तो यह जुगलबंदी जो है वह किस तरह शास्त्रीय नृत्य का मुख्य आकर्षक है? तो यह आपका जो है कथक का। मंगलाचरण किस शास्त्रीय नृत्य का रन है? मंगलाचरण जो है आपका वह किस शास्त्रीय नृत्य का क्या है? तो रन है। तो यह जो है आपका मंगलाचरण, यह आपका ओडिसी, ओडिसी जो कि कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तो ओडिशा का। झावेरी बहनें शास्त्रीय नृत्य के लिए विश्व प्रसिद्ध है। झावेरी बहनें शास्त्रीय नृत्य के लिए क्या प्रसिद्ध है? विश्व प्रसिद्ध है। वह क्या है? तो वह आपका है मणिपुर। क्या है?
मणिपुर। कथकली किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? कथकली जो है वह किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो कथकली आपका केरल का हो गया, केरल का हो गया। जहां पे आपका क्या है तो पांच ललित कलाओं, क्या है, पांच ललित कलाओं, ललित कलाओं का यूज होता है। कितने का? पांच ललित कलाओं का यूज होता है, जिसे आप फाइव आर्ट्स भी कह सकते हैं। जो फाइव आर्ट्स का यूज है वह कहाँ होता है? तो केरल में होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि उदय शंकर एवं आनंद शिवरामन शास्त्रीय नृत्य के लिए प्रसिद्ध है। अब देखिए उदय शंकर और एवं आनंद शिवरामन, तो ये जो है आपका, ये आपका क्या हो गया? कथकली। क्या हो गया ये आपका? कथकली। तो अब देखेंगे कि ये शंकर और नायर केरल, केरला का सरनेम है। क्या है? केरला का सरनेम है, ठीक है। तो केरला में दो प्रकार का डांस होता है, एक होता है आपका मोहिनीअट्टम और एक होता है कथकली। अब देखिए सरनेम है शंकर और क्या है? शिवरामन। तो ये सरनेम आपका उदय शंकर या आनंद शिव, ये क्या है? लड़कों का नाम है। तो कथकली जो है वह लड़के करते हैं और मोहिनीअट्टम जो है वहां की औरतें करते हैं। तो ये आपका क्लियर हो गया कि शास्त्रीय नृत्य में जो है आपका कौन सा, केरला से दो नृत्य आते हैं शास्त्रीय में, कथकली और मोहिनीअट्टम। कथकली वहां के पुरुष करते हैं और मोहिनीअट्टम वहां की महिलाएं करती हैं। अब देखेंगे कुचिपुड़ी नृत्य की उत्पत्ति किस राज्य से मानी जाती है। कुचिपुड़ी की जो उत्पत्ति है वह किस राज्य से मानी जाती है? तो आंध्र प्रदेश। किस राज्य से? आंध्र प्रदेश से मानी जाती है। और अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पे तीन ललित कला है। कितनी है? तीन ललित कलाओं का क्या किया जाता है? तो यूज किया जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन थे आप, क्वेश्चंस थे आपके किसके? क्लासिकल डांस के, जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। अब हम आगे देखेंगे फोक डांस। क्या देखेंगे? फेमस फोक डांस देखेंगे। तो हम पहले तो ये समझेंगे कि फोक डांस जो है वह है क्या, ठीक है। तो अगर हम बात करें फोक डांस की, तो फोक डांस का अगर आपसे एग्जाम में पूछ दे कि फोक डांस जो है वह है क्या, फोक डांस किसे कहते हैं, ठीक है, तो आप बताइएगा होता है है ना क्या, जो ऐसे नृत्य, ऐसे नृत्य जिनके लिए कोई टेक्निकल या फिर टीचर नहीं चाहिए। किस चीज के लिए? सिखाने के लिए। किस चीज के लिए? सिखाने के लिए। इसे सब लोग, इसे सब लोग झूम कर, झूम कर जो है इस नृत्य को, नृत्य को किया जाता है। इसका एक ही मतलब है कि फोक डांस है आपका क्या, तो अब जैसे आज हम डांस जाते हैं सीखने के लिए, चाहे कथक हो, कथकली हो, या फिर अगर आप दे लो, देख लो कपल डांस हो, ऐसा कुछ कोई डांस होता है जिसमें हमको क्या चाहिए, मशीन भी चाहिए होता है, टेक्निकल मतलब कि आपका क्या टीचर भी चाहिए। आ, अगर हम टेक्निकल की बात कर लें तो पियानो चाहिए संगीत के लिए, ढोल चाहिए, फिर क्या कहते हैं आपका बहुत ऐसा हम आता है जो आपको चाहिए, सहनाई चाहिए। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है आपका इस फोक डांस में क्या है ना, आपका ऐसा कुछ नहीं चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं नागिन डांस जो आजकल के बच्चे करते हैं, जिसमें आपका कुछ नहीं है, गाना शुरू हुआ और बच्चे जो होते हैं वो क्या करते हैं, झूमने लगते हैं। आप देख सकते हैं गणेश चतुर्थी पे जो डांस होता है, या फिर हमारे यहाँ जो नवरात्रा होती है और जब देवी माँ का विसर्जन होता है उस दिन जो आपका डांस होता है, उसमें ना तो कोई सुर होता है ना ताल होता है, बस वहां पे जितने भी लोग होते हैं वो क्या करते हैं, तो वो जो है आपके झूमने लगते हैं। तो वही आपका क्या कहलाएगा, फोक डांस। क्या कहलाएगा, फोक डांस। तो अब हम देखेंगे ये जो फोक डांस है, जिसमें हम देखेंगे पहले क्या, तो हिमाचल प्रदेश, ठीक है। लेकिन उससे पहले देखेंगे कि देखिए ये सारे जो हैं आपके क्या हैं, टोटल 28 राज्य हैं, ठीक है। तमिलनाडु की अगर हम बात करें तो तमिलनाडु में कौन सा है, कुम्मी और कवादी, ठीक है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में भी है आपका क्या, विलासिनी नाट्यम, आंध्रा नाट्यम। ऐसे ही करके आपके ओडिशा की अगर हम बात करें तो शावरी, मुनैरी। सिक्किम की बात करें तो सिक्किम में आपका है चौथ, सिकमारी, सिंगिया, ये सब आपका हो गया कहाँ, सिक्किम का। अगर हम बात करें त्रिपुरा की तो त्रिपुरा में आपका क्या है, होजागिरी। अगर हम बात करें किसकी, तो अगर हम बात करते हैं आपकी केरला की तो ओटम और कैकोटिकली, ठीक है। ये सारे लोक नृत्य हैं आपके, जो कि कहाँ के हैं, तो ये सारे सारे स्टेट्स के आपके लोक नृत्य हैं, जिसे हम एक एक करके देखेंगे कि कौन सा लोक नृत्य जो है कहाँ का है, ठीक है। अगर हम सबसे पहले बात करें किसकी, ये जितने सारे ऊपर के हैं ना, हम उनकी बात करेंगे। तो हम स्टार्ट करेंगे कहाँ से, हिमाचल प्रदेश से, ठीक है। तो अगर हम हिमाचल प्रदेश से स्टार्ट करते हैं तो देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है कौन-कौन सा फोक डांस है। तो देखिए हिमाचल प्रदेश में है आपका नाटी, छम, डांगी और दीपक, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि ये क्या है, कुल्लू सिरमौर में प्रचलित है, महिला और पुरुष दोनों के लिए, ठीक है। उसके आगे हम देखेंगे कि छम, इसे असुर या पिशाच नृत्य भी कहा जाता है। भगवान बुद्ध को सम्मान देने के लिए लाहुल के लामाओं द्वारा प्रदर्शन किया गया, जिसमें आपको क्या है तो बुरी आत्माओं को भगाने के लिए जो है बौद्धों द्वारा किया जाने वाला एक नृत्य है। डांगी की अगर हम बात करें तो डांगी समुदाय द्वारा किया जाने वाला नृत्य डांगी नृत्य कहलाता है। पुरुष और महिलाएं मिलकर एक श्रृंखला बनाते हैं जिसमें एक समूह का नेतृत्व करता है। दीपक, इस नृत्य में सिर पर टोपी पहनकर दियों से भरी थाली रखकर संतुलन बनाते हुए नृत्य किया जाता है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि ये जो आपका नाटी है, तो ये नाटी जो है आपका यहाँ पे क्या होता है, तो यहाँ पे स्त्री और पुरुष ये लोक नृत्य करते हैं आपके। उसके बाद आपका क्या है, दीपक, मतलब उसके बाद हम देखेंगे छम को। तो छम जो है आपका ये बुद्धों के लिए है। किसके लिए है? बुद्धों के लिए है। डांगी की अगर हम बात करें तो ये जो है आपका हाथ पकड़कर नाचते हैं। डांगी एक ऐसा डांस है जिसमें क्या करते हैं, तो हाथ पकड़कर नाचते हैं। क्या करते हैं? हाथ पकड़ के नाचते हैं। अगर हम बात करें दीपक की, तो दीपक जो है आपका उसमें क्या होता है, तो देवताओं के लिए। किसके लिए? देवताओं के लिए। अब हम देख सकते हैं कि जब हम पूजा भी करते हैं तो क्या करते हैं, तो पूजा भी जो हम करते हैं वह क्या करते हैं आपके दीपक, यानी पूजा करने के बाद वहां दीपक जलाते हैं। तो ये जो आपका दीपक है वह आपका किस चीज के लिए होता है? तो देवताओं के लिए लोक नृत्य होता है। किसके लिए? देवताओं के लिए जो है यह लोक नृत्य होता है। ठीक है, अब हम देखेंगे कि ये जो है आपका हिमाचल प्रदेश हमने देख लिया, झारखंड, झारखंड आपका क्या है? पाइका, पांगू। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर, इसमें आपका है दमाली, कुददांडी नाच। कर्नाटक हुतारती, सुगी, कुनीथा। केरला का क्या है? कथकली, जो कि आपका क्लासिकल भी है। क्या है? क्लासिकल भी है केरला का जो डांस है कथकली। मोहिनीअट्टम। आगे देखेंगे आपका, आगे है आपका क्या? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की अगर हम बात करें तो क्या आ जाता है आपका? लंबाडी, कोलाट्टम, बटम, ऐसे करके आपके बहुत सारे लोक नृत्य हैं। अरुणाचल प्रदेश की अगर हम बात करें तो क्या आता है आपका? पासी कोंकी। असम की बात करें तो यहाँ पे क्या आता है आपका? काली गोपाल का। तो ऐसे करके हम इन सारे चीज को देखेंगे कि कहाँ किस राज्य के कौन से लोक नृत्य जो है फेमस हैं और जो है आपका क्या करता है आपका, तो वह जो है आपका एग्जाम में जिससे क्वेश्चन रहता है। अब हम देखेंगे कि ये आपका क्या है? पंजाब। अगर हम पंजाब की ही बात कर लें तो क्या आ गया आपका? भांगड़ा। भांगड़ा जो कि आप देख सकते हैं कि भांगड़ा जो है पंजाबी लोग भांगड़ा बहुत अच्छा करते हैं। ठीक है, तो वो लोग जो होते हैं आपके, उनके कोई भी छोटा सा पर्व हो या फिर कुछ भी हो जिसमें उनको कोई भी छोटी सी खुशी हो, उनको भांगड़ा करना ही है। तो वहां के जो मर्द होते हैं वह आपका क्या करते हैं? तो भांगड़ा करते हैं। और वहां की औरतें जो होती हैं वह क्या करती हैं आपकी? गिद्दा करती हैं। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया? पंजाब का हो गया। मेघालय की अगर हम बात करें तो आपका क्या है? का शब्द सुखमय, ये आपका वहां का लोक नृत्य है। लाहो जो है वह आपका कहाँ का? तो मेघालय का लोक नृत्य है। अगर हम बात करें नागालैंड की तो नागालैंड में आपका क्या है? बॉम्बू, बैम्बू डांस।
क्या है? बैम्बू डांस। अगर हम बैम्बू डांस यानी बांस, बैम्बू मतलब बांस, इस डांस की बात करें तो इसमें क्या होता है कि गोल सा बना दिया जाता है बैम्बू को, या फिर हर एक आदमी के क्या होते हैं, हाथ में बैम्बू होते होते हैं, उसकी सहायता से जो है वो वहां पे डांस करते हैं, इसलिए क्या कहा गया है तो बैम्बू डांस। अब ये डांस है कहाँ का, तो ये आपका कहाँ क्या है, नागालैंड का है। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।